नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप PFMS में किसी vender को पेमेंट कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, इससे पहले मैंने एक वीडियो बताई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप PFMS के अंदर vender कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो आप आई बटन दबाकर मेरी उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आज हम बात कर लेते हैं कि आप PFMS के अंदर जो है आ, किसी vender को पेमेंट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो फटाफट से हम शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम PFMS में अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद हमारा जो होम पेज है वो ओपन हो चुका है। अब आपने सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपने चले जाना है एक्सपेंडिचर पे। एक्सपेंडिचर के बाद आप कर लेंगे ऐड न्यू। अब आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है जहां पर आप जो है vender को पेमेंट करते हैं। अब आपने सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपने स्कीम जो है उसको छांट लेना है। उसके बाद आप चले जाएंगे बैंक अकाउंट में जिससे आपने पैसे ट्रांसफर करने। तो चलिए मैं अकाउंट को सिलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद आपने यहाँ पर चूज कर लेना है कि आपने जो एक्सपेंडिचर करना है वो किसके लिए करना है, सेल्फ करना है, vender को करना है या फिर बेनिफिशियरी को करना है। तो अभी हम जो वीडियो बना रहे हैं इसमें हम बात कर रहे हैं vender की, तो हम जो है vender को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। vender सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछ रहा है vender नेम, तो आपने जो यहाँ पर हाइपर लिंक आपको दिख रहा है, आपने सिलेक्ट vender में क्लिक कर लेना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जितने भी vender हैं उनकी लिस्ट दिखाई देगी, यानी कि यहाँ पर जितने भी आपको ये नेम दिखाई दे रहे हैं ये सब vender जो हमने ऐड कर रखे हैं ये उसकी लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाती है। तो चलिए हम यहाँ पर से किसी एक vender को सिलेक्ट कर लेते हैं। ये कर लिया हमने यहाँ पर vender को सिलेक्ट। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछ रहा है letter oblique office order number, यानी कि यहाँ पर आपने वही लेटर नंबर डालना है जिस लेटर के थ्रू आपने जो है ये पेमेंट करनी है। यानी कि इससे पहले जब आप लेटर में सबसे पहले सैंक्शन लेते हैं तो सैंक्शन में जो सैंक्शन डेट और सैंक्शन नंबर पड़ा होता है आपने उसको यहाँ पर डालना होता है। तो चलिए हम उसको फटाफट यहाँ पर डाल लेते हैं। और साथ ही आप चाहें तो यहाँ पर साथ में डेट भी मेंशन कर सकते हैं। ये करने के बाद आपने यहाँ पर डाल लेनी है सैंक्शन डेट। तो चलिए मैं आज की डेट यहाँ पर डाल लेता हूँ और यहाँ पर डाल लेनी है आपने एक्चुअल ट्रांजैक्शन डेट, जो कि आज की डेट है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर सिलेक्टेड है। अब यहाँ पर आपको दिखा रहा है टोटल अवेलेबल अमाउंट, यानी कि हमारे पास इतना जो अमाउंट है वो अवेलेबल है। तो हमें जितना अमाउंट यहाँ पर आ, पेमेंट करना है हम वहाँ पर ये जो अमाउंट है इसको डाल लेते हैं। तो चलिए मैं vender को हज़ार रुपये यहाँ पर पेमेंट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नरेशन में आप डाल दीजिए कि आप किस पर्पज से जो है इस पैसे को यहाँ पर खर्च करना चाहते हैं। तो मैं ट्रेनिंग के पर्पज से जो है इस पैसे को खर्च करना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फॉर ट्रेनिंग।
ये करने के बाद आपने यहाँ पर जो है स्कीम सेलेक्ट कर लेनी कि किस स्कीम के अंडर आप जो है ये पेमेंट कर रहे हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर जो हाइपर लिंक दिख रहा है सिलेक्ट स्कीम कंपोनेंट, यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप इसे और खोल लेंगे, फिर खोल लेंगे इसको। तो आपको जो एक्चुअल है आपने उसी को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो हम कर लेते हैं यहाँ पर कैपेसिटी बिल्डिंग सपोर्ट, यहाँ पर कर लेंगे स्टाफ ट्रेनिंग, क्योंकि हम पैसे स्टाफ ट्रेनिंग के लिए या फिर ट्रेनिंग के लिए दे रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिख रहा है, एक है रेवेन्यू का और एक है कैपिटल का। तो हम यहाँ पर कर लेते हैं रेवेन्यू। अब यहाँ पर आपसे पूछ रहा है परसेंटेज, यानी कि जो यहाँ पर हमने हज़ार रुपये अमाउंट डाल रखी वो आपको पूरा पेमेंट करना है, कितना करना है। तो हम इसे कर लेते हैं हंड्रेड परसेंट, क्योंकि हमको जो पूरे हज़ार रुपये यहाँ पर हमने डाल रखे हैं वो पूरा हमें ट्रांजेक्शन करना है। हम इसे कर लेंगे यहाँ पर परसेंटेज हंड्रेड, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर आपके जो एक हज़ार रुपये हैं वो यहाँ पर शो होने लग जाते हैं। आप इसे सिंपली यहाँ पर कर लेंगे ऐड। ऐड करने के बाद आपके सामने यहाँ पर सब कुछ खुल चुका है, आपका अमाउंट सब कुछ आ चुका है। आपने क्या कर लेना है, इसको कर लेना है यहाँ पर सेव। सेव करने के बाद यहाँ पर आपको दिखा रहा है the transaction has been saved successfully with voucher number, यानी कि जो आपका वाउचर नंबर है इसके अकॉर्डिंग इसके थ्रू जो है आपका जो पेमेंट का ट्रांजेक्शन की प्रोसेस है वो लगभग यहाँ पर पूरी हो चुकी है। इसे कर लेंगे ओके। इसे ओके करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछ रहा है do you want to proceed with pay details, तो आप इसे कर लेंगे यहाँ पर येस। अब यहाँ पर आपसे पूछ रहा है इंस्ट्रूमेंट टाइप, यानी कि आपको किसके थ्रू पेमेंट करना है, चेक के थ्रू करना है, डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू करना है, आरटीजीएस के थ्रू करना है, या फिर आपने जो इतने ऑप्शन दिखा रहे हैं। तो हमने क्या करना है, हमें यहाँ पर जो है प्रिंट एडवाइस चाहिए, यानी कि हमें प्रिंट एडवाइस चाहिए और हम प्रिंट एडवाइस निकालने के थ्रू जो है ये पेमेंट करना चाह रहे हैं। तो हम इसे कर लेंगे यहाँ पर e payment using print advice, आपने इसे कर लेना है यहाँ पर ऐड। ये करने के बाद आपने यहाँ पर क्या कर लेना है, यहाँ पर आपको जो है जो हमारा vender है उसका नेम, उसका आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर दिखा रहा है, इसे आपने यहाँ पर कर लेना है कंफर्म। कंफर्म करने के बाद आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे सबमिट फॉर अप्रूवल। अब यहाँ पर ये दिखा रहा है सक्सेसफुली सेव फॉर सबमिटेड, यानी तो यहाँ पर हमारी जो है जो फर्स्ट प्रोसेस है वो पूरी हो चुकी है और जो सेकंड प्रोसेस होती है उसमें हमने क्या है कि जो ये अमाउंट है इसको अप्रूव करना पड़ता है। तो जो मेरी नेक्स्ट वीडियो है उसमें आपको बताऊंगा कि जो नेक्स्ट आईडी है उससे हम इसको अप्रूव कैसे करते हैं। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो जिसमें आपको बताया कि आप vender को पेमेंट कैसे कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर मेरे चैनल नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।